Hi twelfth, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने rural development चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और उसमें आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे गाइस, जिसका नाम है डाइवर्सिफिकेशन ऑफ Agricultural Activities. देखो, इससे पहले वाली वीडियोस में हमने देखा कि भाई rural development करने के लिए हमें एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर बोले तो खेती को इम्प्रूव करना बहुत ज़रूरी था, तो हमने मार्केटिंग सिस्टम ले आए एग्रीकल्चर का। अब गाइज इससे काम नहीं चलने वाला था, हमें और भी तो अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए ना, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, सिर्फ अभी खेती खेती करते रहे। तो उसके लिए गाइज डाइवर्सिफिकेशन आया। यानी कि अभी तक क्या था, आप अगर गांव में जैसे देखोगे, गांव में कभी गए होगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होती है वो कम होती है, तभी तो गांव के लोग थोड़े शहरों में आते हैं ताकि उनको रोजगार के अवसर, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिल सके, राइट। तो अब गवर्नमेंट के पास एक मुद्दा था कि भाई हम एग्रीकल्चर एक्टिविटी को कैसे डाइवर्सिफाई करें कि सिर्फ खेती नहीं और भी बहुत सारे काम यहाँ पर करे जा सके। तो that is called diversification of agricultural activities, यानी कि एग्रीकल्चर एक्टिविटी को डाइवर्स कर दो, बहुत सारी चीजों में बांट डालो, ठीक है। अब गाइस जो डाइवर्सिफिकेशन किया गया वो दो तरीके से किया गया। पहला क्रॉप में, यानी कि diversification in a crop production. ये क्या था कि हमें अपनी क्रॉप प्रोडक्शन में डाइवर्सिफिकेशन लेके आना है, सिर्फ सिंगल क्रॉप प्रोडक्शन नहीं करना, हमें मल्टी क्रॉप प्रोडक्शन करना है। सिर्फ एक चीज की खेती नहीं, बहुत सारी चीजों की खेती करो कि अगर एक का अगर खराब भी हो जाए तो आपके पास और इनकम के ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल हो। इसमें गवर्नमेंट ने ये भी बोला कि भाई आप फूड क्रॉप से कैश क्रॉप पर शिफ्ट हो जाओ, जिसे हम क्या कहते हैं कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, है ना। यानी कि हम क्या करते हैं, वो चीजें बनाते हैं जो मार्केट में बिक सकती है, ना कि वो चीजें जो हमारे लिए फूड क्रॉप्स की काम कर सके। तो हम वो चीजें बनाए जो मार्केट में बिकने के लिए मांग रहे हैं, लोग खरीदने के लिए मांग रहे हैं, तो कैश क्रॉप्स पर जाएं। सो ये था गाइस हमारा डाइवर्सिफिकेशन क्रॉप प्रोडक्शन में, यानी कि सिंगल क्रॉपिंग से आपको मल्टी क्रॉपिंग में आना था। <coughs> सॉरी, सेकेंड जो गाइस डाइवर्सिफिकेशन किया गया वो किया गया था प्रोडक्टिव एक्टिविटीज में, यानी कि जो प्रोडक्शन से रिलेटेड एक्टिविटीज होती है उसमें डाइवर्सिफाई करना। अब हमें तो जो गांव में फोटो नजर आती है ना, उसमें सिर्फ हमें खेत और एक ट्रैक्टर नजर आ रहा होता है, लेकिन इसके अलावा भी गांव में बहुत सारे रोजगार के अवसर हैं जो काम करे जा सकते हैं, बढ़ाए जा सकते हैं। सो गवर्नमेंट ने वो काम बताया यहाँ पे जिन्हें हम non farm areas of employment कहते हैं, जो फार्मिंग नहीं है लेकिन उससे अलावा हटके वो एरियाज जहाँ पे हमें रोजगार के अवसर मिल सकते हैं। तो वो कौन से हैं? पहला है गाइस एनिमल हस्बेंड्री। नाम तो अलग सा है animal husbandry, but animal husbandry का मतलब वो नहीं है गाइज इसमें होता है पशुपालन, यानी कि जैसे मुर्गियाँ पालना, बकरियाँ पालना, भेड़ें पालना, उनका पालन करना, उनकी जनरेशन को आगे बढ़ाना, ब्रीडिंग कराना और उन्हें आगे सेल ऑफ किया जाता है। आप सबको पता ही है पोल्ट्री फार्म्स वगैरह आप सबने देखे होंगे जहाँ पे मुर्गी पाली जाती है, उससे एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। तो उन्होंने बोला इसका काम भी कर सकते हो आप। दूसरा ऑप्शन उन्होंने दिया डेयरिंग। डेयरिंग मतलब वो डेयर वाला डेयरिंग नहीं है, डेयरिंग मतलब मिल्क प्रोडक्ट्स, मिल्क प्रोडक्ट से रिलेटेड डेयरिंग है। तो उन्होंने बोला ये भी तो काम कर सकते हो आप, जो है गाय वगैरह लो, भैंसे, भैंस होती है तो जो दूध देती है, इनका भी तो हम काम कर सकते हैं। और आपको तो पता होगा कि डेयरिंग में गाइस आपको जानने की ज़रूरत है, और पता भी होगा गाइस कि हमारा ऑपरेशन फ्लड हुआ था। ऑपरेशन क्या कहते हैं उसको, फ्लड के नाम से जानते हैं, और एक और नाम से जानते हैं इसको वाइट रिवॉल्यूशन। पता है ये क्या था? गुजरात में हुआ था गाइस, जहां पर घरों में जैसे लोगों के पास एक एक दो दो गाय होती है तो भाई नहीं बिकने जा सकते, वो दूध बिकने नहीं जा सकते, किसी के घर में साधन नहीं है, कोई कहाँ जाएगा। तो <coughs> कंपनी ने उन्हें बोला आप अपने घरों से दूध हमें दे दिया करो, हम इसे प्रोसेस करेंगे और ऑल ओवर इंडिया बेचेंगे। तो अमूल आपको न सबको नाम पता है अमूल का, राइट। सो वो ऑपरेशन फ्लड में था जिसमें घरों से दूध लिया जाता था और पूरे देश में बेचा जाता था। आज हमारे को कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं होती, हम शॉप से ही मिल्क खरीद लेते हैं, राइट। सो गाइस वो उसे ऑपरेशन फ्लड कहते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मिल्क का इंडिया में हुआ, क्योंकि गाय तो बहुत थी लेकिन इकट्ठे नहीं हो पा रही थी। सो, ये ऑपरेशन फ्लड में था जो कि 2006-7 में आते आते प्रोडक्शन इतना ज़्यादा मिल्क का होने लग गया था हमारे इंडिया में कि वो फर्स्ट रैंक में आ गया था। तो ये था डेयरिंग में गाइस, जिसमें हम लोग क्या काम कर सकते हैं, ये काम भी कर सकते हैं। उन्होंने बोला खेती नहीं कर रहे तो भैया ये काम बहुत बड़ा है, आप दूध बेच सकते हो, आप दूध से बने प्रोडक्ट्स बेच सकते हो, राइट। थर्ड काम उन्होंने बोला गाइस horticulture. horticulture मतलब हॉट होना नहीं है गाइस, horticulture मतलब है आ, बागबानी। बागबानी बोले तो यानी कि आप सिर्फ खेती सिर्फ अनाज की ही क्यों करो, आप खेती फूलों की करो, आप खेती करो आ, अपने स्पाइसेस की यानी कि मसालों की। तो उन्होंने बोला हम अपनी खेती को और ज़्यादा डाइवर्सिफाई करें, तो जैसे मसालों की खेती होती है, फूलों की खेती होती है, और भी बहुत सारी चीज़ें गाइज, अरोमा प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे सुगंधित चीज़ों के लिए फूल, आ, तो ये सारी जो चीज़ें थी horticulture का पार्ट है। तो horticulture में हम इन चीज़ों की, आपको पता है फूल बिकने जाते हैं, गुलाब बिकने जाते हैं, पिंक रोज़ बिकते हैं, लिली बिकता है, मतलब इतने सारी वैरायटीज़ बिकती है। तो उन्होंने बोला इसका भी तो काम कर सकते हैं ना, इसकी भी तो बागबानी कर सकते हैं हम लोग, horticulture कर सकते हैं, जिससे हम अब मसालों में तो कितना पैसा कमाया जा सकता है। तो वो था horticulture. उन्होंने कहा ये भी तो काम कर सकते हो। इसके अलावा fisheries, fisheries तो नाम से पता चल रहा है, है ना, fisheries.
fisheries में गाइस मछली पालना। हमारे पास गांव में बड़ी बड़ी ज़मीनें, तालाब होते हैं, वहाँ पे हम मछली पालन का काम भी कर सकते हैं और उन्हें आगे सेल ऑफ किया जाता है, मछलियों को उनकी ब्रीडिंग कराई जाती है, आगे बेचा जाता है, जो कि एक बहुत बड़ा ऑक्यूपेशन है fisheries का। बस हमारे पास साधन होने चाहिए कि हम उन्हें बेच सकें। इन सभी में गाइस जो चार चीज़ें मैंने बताई है, इन सभी में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी काफ़ी थी और एक कॉमन फैक्टर देखा गया था, दैट इज वुमेन एम्पावरमेंट, यानी कि औरतों को भी इस, इन सारे कामों में आगे बढ़ाया गया और उन्होंने बढ़ चढ़कर इन कामों में हिस्सा लिया। इसके बाद है fifth, information technology, that is called IT, information technology, जिसमें बेसिकली मकसद ये था गांव में टेक्नोलॉजी को लेके आना, कंप्यूटर बेस्ड चीज़ों को लेके आना, कंप्यूटर लेके आना, ताकि उधर का सारा डेटा हम लोग रख सके, गवर्नमेंट के पास हो सके, जो भी चीज़ों की कमी है, कितने खाद्य पदार्थ हैं, कितने नहीं हैं, सारी इंफॉर्मेशन हमें गांव की मिल सके। तो वहाँ पर क्या लेके आना, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और आपको पता है हमें डेवलपमेंट करने के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होना बहुत ज़रूरी है, पढ़े लिखे होना, कंप्यूटर चलाना आना, ये सारी चीज़ें बहुत नेसेसरी और बेसिक हो चुकी है आज की लाइफ में। सो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हमें गांव में लेके आनी थी ताकि वहाँ पर और ज़्यादा डेवलपमेंट हो सके। जब वहाँ पर ये सारी चीज़ें कंप्यूटर आएगा तो उससे रिलेटेड और बहुत सारे काम भी गाँव में आएंगे, कंपनीज भी आएंगी, कंपनीज अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स भी खोलेंगी, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो आईटी को वहाँ पर लेके आना बहुत ज़रूरी था। आप जैसे आप दिल्ली नोएडा में देखोगे तो बहुत सारे कॉल सेंटर्स हैं, ये सब है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आईटी की बहुत फैसिलिटी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हमारे यहाँ पे बहुत मतलब लाइक है। तो हमें ये चीज़ गांव में भी तो लेके आनी है ताकि वहाँ पर भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी आ सके। सो वो मकसद था, ठीक है। तो गाइज ये सारी चीज़ें थी जो डाइवर्सिफाई करी थी हमने अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को, ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिल सके, लोगों की इनकम हो सके और लोग कमा सके। हालांकि बहुत महंगाई है बट फिर भी कमाना ज़रूरी है। तो गाइज कैसी लगी वीडियो ज़रूर शेयर करना, और यस अगर पसंद आई और समझ आई तो लाइक ज़रूर करना। Thank you.